इस महाविश्व के अंदर बहुत सारे ऐसे सिचुएशन घटती है, ऐसे घटनाएं घटती है जो हमारे लिए बहुत ही आ, कह सकते हैं हम बहुत डर सकते हैं, ऐसे वाले सिचुएशन हो सकता है। लेकिन हाँ, हमारा मकसद आपको डराना नहीं है, लेकिन आप सभी को एक ऐसा घटनाओं के साथ आपको वाकिफ कराने के लिए आज की ये सेशन बनाया गया है जो कि आपकी Prelims के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। अदरवाइज भी जो लोग जो एस्ट्रोनॉमी से बहुत ज्यादा, एस्ट्रोलॉजी नहीं बताया मैंने, एस्ट्रोनॉमी ज्योतिर्विज्ञान, इसके साथ जो बहुत ही ज्यादा जिसको इंटरेस्ट पैदा होते हैं उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा सेशन होने वाला है। आखिर तक वीडियो को जरूर देखेगा और मैं आपको जरूर बताऊंगी कि हमारी जो फाउंडेशन बैच है 2025 का वो तो चालू हो गया है। उसमें अगर आप चाहते हो तो 30% डिस्काउंट के साथ यहाँ पे आप डेफिनेटली एनरोलमेंट कर सकते हो। और यह है उसका आपकी सारे जानकारी के लिए यहाँ पे नीचे नंबर, फोन नंबर दे रखा है, आप नीचे यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे, यहाँ पे दिख रहा है ना, ये ये नंबर पे आप जानकारी ले सकते हो क्या है। आज का सेशन वैसे बहुत छोटा सेशन होने वाला है, इतना कुछ बड़ा खास सेशन नहीं है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, ये मैं आपको जरूर बताऊंगी। और बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs रिलेटेड जो सारे टॉपिक है उसको अगर आपको थोड़ा डिटेलिंग्स में पढ़ना है, जानना है तो current affairs magazine MALUKA IAS का इससे अच्छा कुछ आपके पास हो ही नहीं सकता। वैसे हमारे पास आपको ईएमआई अपॉर्चुनिटीज भी मिलते हैं बैचेस के लिए और current affairs को आप घर बैठे भी मंगवा सकते हो, इससे अच्छा क्या ही हो सकता है, है ना। तो चलो नंबर पे कॉल कर लेना, फिर से मैं बता रही हूँ ये नंबर है, इस नंबर पे आपने कॉल करना है, ठीक है। और बाकी एडमिशंस के बारे में भी डिटेल्स आप यहाँ से जान सकते हो। चलो शुरू करते हैं आज के यूनिवर्स के बारे में बात। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये यूनिवर्स की क्या है, ये बहुत ही ज्यादा एक ब्राइट ऑब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे जो कि रोज के रोज एक सूरज को खा जाता है। समझ में आया क्या बात कर रहे हैं मैम, ये कैसी बात हुई? देखो एक होता है Quasar, है ना, Quasar कहते हैं या कसर कहते हैं इसको। ये इतना ब्राइट होता है और क्यों होता है, क्या है ये कसर, और ये एक सूरज को खा जाता है। भाई किस दिन तो हमारे सूरज भी खा सकता है, कि ये बहुत डरने वाली बात है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो बेसिकली ये जो कसर है, ये कसर एक सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट है जो कि कोई डिस्टेंट गैलेक्सी की कोर में होता है। ये हमें जैसे पता है हमारी जो वर्ल्ड है वो जो गैलेक्सी के अंदर आता है उसको क्या कहते हैं, मिल्की वे, है ना, हमें पता है। तो वैसे ही ऐसे कुछ गैलेक्सी सिर्फ दुनिया में, मतलब दुनिया तो छोटा सा चीज है, ऐसे अगर विश्व ब्रह्मांड में कहे तो उसमें एक गैलेक्सी नहीं है, है ना। तो यहाँ पे लाखों करोड़ों गैलेक्सी है। ऐसे ही कोई गैलेक्सी होता है उसके जो कोर होता है एकदम बीचों बीच, वहां पे एक सुपर मैसिव ब्लैक होल पाया जाता है। वही सुपर मैसिव ब्लैक होल को कहा जाता है Quasar, ठीक है, Quasar या कसर। तो अगर हम बात करें तो इसके स्पेशल अगर डिफरेंशिएशन अगर इसको करें, ये देख रहे हो बीच जो है इसको सिंगुलरिटी कहते हैं।
और यहाँ पे इवेंट होराइजन है, मतलब ये होराइजन के अंदर ही इसका कार्य का साथ कार्यकाल चलता है, मतलब ये जो एक्सपैंड करता है तो यहाँ पे ये काम करता है, ठीक है। फिर रिलेटिव, ये रिलेटिविस्टिक जेट है, ये इसको कहते हैं, ऐसे यहाँ से जो आ, ये लाइट एमिटेड होता है इसको कहते हैं ये। और एक्रीशन डिस्क, ये जो एक डिस्क की तरह दिख रहा है और नीचे इसके अंदर होता है इनरमोस्ट स्टेबल ऑर्बिट, ये ऑर्बिट में ये स्टेबलाइज्ड होते हैं, इतना कुछ दिक्कत नहीं होता, लेकिन बाकी जगह पे ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली आपको जैसे मैंने कहा कि ये एक सुपर मैसिव ब्लैक होल है, ठीक है। सुपर मैसिव ब्लैक होल मतलब इसका जो मास है, इसका जो इसका जो एक्सपेंशन है वो बहुत ही बड़ा है, ठीक है, जो कि अपनी ग्रेविटी से मैटर को कंज्यूम करता है और उससे ग्रो करता है। ये जो ब्लैक होल है इसका जो पेरीफेरी है, इसका जो सर्कमफेरेंस है, ये बार बार बढ़ता जाता है। तो अब ये बताया जा रहा है कि ये क्या इतना बड़ा होने के कारण इसमें और एक चीज होता है कि इसके सेंटर में जो ब्लैक होल है वह अब तक सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्लैक होल पाया गया, ठीक है। यहाँ पे बैठ के जो भी रिसर्च होता है उसके हिसाब से ये पाया गया कि इसके जो बीचों बीच का जो ब्लैक होल है, इसके सेंटर में जो ब्लैक होल मिलता है वो सबसे ज्यादा फास्ट वे में ये ग्रो कर रहा है। मतलब इसके जो मास है वो 17 बिलियन ज्यादा है हमारे सोलर सिस्टम के sun से। मतलब ये हर एक रोज, हर रोज एक sun का मास खा लेता है। मतलब हमारे सूरज का जितना मास होता है, मास इन द सेंस उसकी बॉडी मास, मतलब जितना उसमें, जितना आ, उसमें इंग्रेडिएंट होता है, उसके जितना आ, उसके अंदर जितना मॉलिक्यूल्स होता है, उसके जितना भार होता है, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो इस Quasar का नाम होता नाम है J zero five two nine four three five one. ये जो है ये और इतना दूर है हमारी प्लेनेट से कि इसका लाइट 12 बिलियन साल लगा है हमारे तक पहुंचने में। मतलब आप, आपको समझ में आ ही रहा है कि हमें इतना टेंशन करने की कोई जरूरत ही नहीं है। अगर इस लाइट सबसे ज्यादा जल्दी ट्रैवल करता है, अगर उसको ट्रैवल करने में इसको 12 बिलियन साल लगा है हमारे तक पहुंचने के लिए, तो इसका मतलब है कि हम Quasar को देख रहे हैं उस टाइम का जब ये 12 बिलियन साल पहले था। मतलब Quasar के जो ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट है, इस, इन्होंने इसको डिस्कवर किया और उन्होंने इसके बारे में नेचर एस्ट्रोनॉमी में एक स्टडी पब्लिश किया है। तो इस Quasar का जो लाइट और एनर्जी एमिट होती है वो है 500 ट्रिलियन टाइम्स ज्यादा हमारे sun से, मतलब हमारे सूरज से अगर देखा जाए इसका लाइट एमिटिंग जो पावर फैक्टर है वो भी बहुत हाई है। लेकिन हमें क्या दिख रहा है, आज से 500 बिलियन, 12 बिलियन साल पहले जो चीज हुआ था उसका फिर लाइट हमें दिख रहा है, ठीक है। तो ये अगर हम बात करें इसकी जो ब्राइटनेस के बारे में, पीछे देख रहे हो कि ये इतना ब्राइट है कि इसके हमारे हम इसको अर्थ से भी देख सकते हैं। मतलब इतना टाइम लगा है इसको ट्रैवल करने में, मतलब ये इतना दूर है फिर भी जाके अगर इसका लाइट हमारे अर्थ से ये दिख सकता है, मतलब ये कितना ब्राइट होगा, है ना। तो लेकिन इसके लिए हमें एक टेलीस्कोप की जरूरत होगी। तो इस Quasar को हाइडिंग इन प्लेन साइट कहा जा रहा है, और क्योंकि इसके बारे में अब तक किसी को पता नहीं था, जबकि हमें ऑलरेडी एक मिलियन Quasar के बारे में पता है। ऑलरेडी हमारे को बहुत सारे बहुत सारे गैलेक्सी की कोर में पाया गया यह Quasar या ब्लैक होल के बारे में हमें पता है, लेकिन ये वाला नया फॉर्मेशन पाया गया है जिसका साइज, जिसका लाइट बहुत ही ज्यादा ब्राइट है और जिसका अगर हम टेनासिटी की बात करें वो भी बहुत ही ज्यादा ही बहुत ज्यादा है बाकी हमारे एस्पेक्ट से। मतलब हमारे लिए सबसे ब्राइटेस्ट ऑब्जेक्ट क्या है? sun है। sun से भी वो ज्यादा, इतने 500 ट्रिलियन ज्यादा वो लाइट एमिट कर रहा है, मतलब समझ में आ रहा है वो कितना ज्यादा पावरफुल हो सकता है। तो बेसिकली यही था आज का सेशन, और आपको मैं बताऊंगी MALUKA IAS के जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, और इस वीडियो के पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप जरूर जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, और बाकी जो सोशल मीडिया हैंडल है जैसे इंस्टाग्राम, फेसबुक, यहाँ पे भी जुड़ना मत भूलिएगा। भाई सोशल मीडिया करना है तो अच्छी तरह से करो, MALUKA IAS के साथ करो। तो यही था आज का सेशन, और आपसे मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए प्लीज बताते रहना कमेंट में अगर कोई क्लास को लेकर कुछ भी आ, आपको कुछ आ, कोई भी आपको आ, इसके बारे में कोई कंप्लेन है, कोई शिकायत है, या ये क्लास आपको अच्छा लग रहा है, या क्या-क्या चीज़ आप और भी चाहते हो मेरे क्लासेस के थ्रू, ये सारे चीज़ मुझे बताते रहिएगा। आपके सारे कमेंट हमारे सर आंखों पर, तो आपके कमेंट के वेट करेंगे। नेक्स्ट सेक्शन में मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए bye bye, take care and be a responsible citizen. जय हिंद।